दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। जैसा कि हमने आपको एक वीडियो बनाकर दिया था जिसमें हमने आपको बताया था कि Paytm SBI credit card को आप ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं और हमने आपको ये भी बताया था कि आपको अप्लाई करने के वक्त क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं और क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आपको भरना होता है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पेटीएम ऐप पर हम मौजूद हैं और सबसे पहले हम यहाँ पर SBI card search कर लेते हैं। तो यहाँ पर Paytm SBI credit card को हमने सर्च किया। सर्च करने के बाद आप यहाँ पर देख पाओगे कि 11 मार्च की यहाँ पर जो अपॉइंटमेंट है वो हमने बुक किया था। इससे पहले हमने 10 मार्च को ही बुक किया था, लेकिन उसके बाद हमने एडिट अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके 11 मार्च इसे कर दिया। तो आज जो है डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर लिया गया है। वैसे तो यहाँ पर नीचे में बता दिया जाता है कि आपको जो है चार डॉक्यूमेंट रेडी करके रखना है और वह डॉक्यूमेंट क्या क्या है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। चार डॉक्यूमेंट के बारे में बताया गया है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पर जो है कॉपी ऑफ आधार यानी आधार कार्ड की कॉपी आपको तैयार रखना है। उसके बाद कॉपी ऑफ पैन कार्ड यानी पैन कार्ड की जो कॉपी है वो तैयार रखना है। तो ये तो हो गया कि जेरोक्स करवा के आप अपने पास रखिएगा क्योंकि वो लेकर जाती हैं। थर्ड नंबर में यहाँ पर ओरिजिनल एड्रेस प्रूफ जो कि आपको पास में रखना है। जो एड्रेस प्रूफ जो है वो उस समय आएंगे और चेक करेंगे। जैसे आपका अगर आधार कार्ड देते हो एड्रेस प्रूफ के रूप में तो आप यहाँ पर आधार कार्ड उनको दिखा सकते हैं। वोटर आईडी कार्ड अगर देते हो तो वोटर आईडी कार्ड आप उनको दिखा सकते हो। मतलब जो भी आप एड्रेस प्रूफ के रूप में ओरिजिनल कार्ड रखना चाहते हो, एड्रेस प्रूफ का यहाँ पर डॉक्यूमेंट रखना चाहते हो, वो जो है आपको ओरिजिनल रखना पड़ेगा, उनको दिखाना पड़ेगा। जो कि हमने एड्रेस प्रूफ का यहाँ पर जो है आधार कार्ड ही रखा था, उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड की कॉपी भी दे दिया। तो यहाँ पर एक ही आधार कार्ड दे देने से ना काम चल जाता है। लेकिन ऐसा मत समझिएगा कि जेरोक्स उनको दे दिए हैं तो वो जो है ओरिजिनल चेक नहीं करेंगे, वो ओरिजिनल चेक करते हैं। और जो चेक करने आते हैं वो पेटीएम की तरफ से नहीं आते हैं बल्कि sbi card की तरफ से आते हैं। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। पेटीएम की तरफ से जो है डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने नहीं आते हैं और यहाँ पर जो भी प्रोसेस होगा, आपका डॉक्यूमेंट कलेक्ट होगा, उसके बाद जो भी क्रेडिट कार्ड वगैरह अप्रूव होगा ना, वो पेटीएम की तरफ से अप्रूव नहीं किया जाएगा बल्कि sbi card की तरफ से अप्रूव किया जाएगा। तो ये तो हो गया दोस्तों एड्रेस प्रूफ के बारे में मैंने आपको बता दिया और यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ के बारे में भी बता दिया। अब यहाँ पर एडिशनल डॉक्यूमेंट जो कि ये मेन है, आप ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर दो ऑप्शंस आप लोगों को मिलता है। अगर आपके पास पहले से कोई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आप जो है उसका एक मंथ का स्टेटमेंट डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट करा के रखिए। या फिर आपके पास अगर इनकम टैक्स रिटर्न वाला पेपर है जो आप फिलअप करते हैं तो I T वाला पेपर आपको देना पड़ेगा और तीन मंथ की सेविंग्स अकाउंट की जो स्टेटमेंट है वो आपको देना पड़ेगा, जो कि यहाँ पर सिलेक्टेड बैंक बताया गया है। तो यहाँ पर बैंक का लिस्ट बताया गया है दोस्तों। तो आप जो है इसमें से कोई भी बैंक में अपना अकाउंट खुलवा कर रखें तो आपको जो है तीन मंथ की सेविंग्स अकाउंट की स्टेटमेंट जो कि यहाँ पर आपको डाउनलोड करनी है और उसके बाद प्रिंट आउट करके उनको देना पड़ेगा। हालांकि मेरे पास जो है पहले से एक्सिस बैंक का credit card था, तो मैंने एक मंथ का स्टेटमेंट यहाँ पर जो है प्रिंट आउट करा के रखा था, तो आज हमने उनको दे दिया। अब दोस्तों उनका एक और बात कहना था कि अगर आप जो है credit card कोई अगर अदर बैंक के credit card लेकर रखें और आप जो है एक मंथ का स्टेटमेंट देते हैं तो आपको यहाँ पर यह ध्यान देना है कि आपका जो credit card का लिमिट है वो कितना है। उनके तरफ से बताया गया कि इसमें जो है कम से कम पैंतीस हज़ार वाला credit card की लिमिट वाला जो है स्टेटमेंट चाहिए। अगर आपको किसी बैंक से credit card मिला हुआ है उसका लिमिट पैंतीस हज़ार से कम है तो वैसे सिचुएशन में आपका जो credit card का स्टेटमेंट है वो वैलिड नहीं माना जाएगा और आपको उस बेस पर यह credit card नहीं दिया जाएगा। तो हमारे एक्सिस बैंक का जो यहाँ पर credit card था उसका जो लिमिट था वो पैंतीस हज़ार रुपया से ऊपर था, इसलिए उन्होंने एक्सेप्ट किया और एक्सेप्ट करने के बाद फाइनली हमने उनको डॉक्यूमेंट सारा कुछ दे दिए और वो जो है डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने का प्रोसेस को कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूँगा कि यहाँ पर अपॉइंटमेंट तो मैंने सबमिट किया था, जो कि वीडियो बनाकर दिया था आठ मार्च को। तो आप लोगों को अपॉइंटमेंट कैसे बुक करना है, कैसे अप्लाई करना है पेटीएम का यह credit card जो कि एसबीआई वाला credit card है। अगर आप पुराना वाला वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप लोग वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सबसे ऊपर लिंक दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप काफ़ी आसानी से वीडियो को देख पाइएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमने जो है आठ मार्च को यहाँ पर एप्लीकेशन को सबमिट किया, अपॉइंटमेंट बुक हुआ। उसके बाद अपॉइंटमेंट जो हमने बुक किया था वो दस मार्च के डेट में बुक किया था, लेकिन एडिट करने के बाद हमने ग्यारह मार्च इसे कर दिया। ग्यारह मार्च करने के बाद आप लोग देख सकते हैं ग्यारह मार्च को मेरा डॉक्यूमेंट कलेक्ट कर लिया गया है और नीचे में एप्लीकेशन इन प्रोसेसिंग आना है, जो कि यहाँ पर जैसे ही इन्होंने बताया कि हम जो है वहाँ पर एक फाइल बनाएंगे और उस अनुसार से आपका डॉक्यूमेंट वहाँ पर सबमिट करेंगे। फिर यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो प्रोसेसिंग में जाएगा और उसके बाद ही आप लोगों को पता चल पाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो अप्रूव्ड हुआ या फिर नहीं हुआ। तो यहाँ पर मैंने आज डॉक्यूमेंट को सबमिट कर दिया है और अब देखते हैं कि यहाँ पर मेरा जो credit card है वो अप्रूव्ड हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है। और यहाँ पर जो भी अपडेट और आएंगे ना, मैं आप लोगों को वीडियो बनाकर सूचित कराते रहूँगा, इसलिए आप जो है इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
तो जब।
आप credit card वाला स्टेटमेंट दे देते हैं तो आईटीआर या फिर जो है थ्री मंथ की स्टेटमेंट वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और जब आईटीआर आप दे ही देते हो वहाँ पर स्लिप वगैरह, तो आपको जो है credit card के स्टेटमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो एडिशनल डॉक्यूमेंट में दो ऑप्शंस दिया गया है, हमने तो यहाँ पर एक दे दिया है। देखना शेष है कि मेरा अप्रूव्ड होता है या फिर नहीं होता है, तो फिर मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा जो कुछ भी आगे अपडेट आएगी। तो इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।